A very good morning to everyone. आज हम लोग जिस Editorial के बारे में चर्चा करने वाले हैं वो एक बर्निंग टॉपिक के रूप में उभरा है। बर्निंग टॉपिक के साथ साथ एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक के रूप में भी जाना जा रहा है और ऐसी स्थिति में इससे देश में विभाजनकारी नीति को हवा देने की बात कही जा रही है। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिरकार वो टॉपिक है क्या जिससे, जिसके बारे में इतनी सारी बातें की जा रही है। बात दरअसल है Uniform civil code के बारे में। अब आपको इसके बारे में पहले समझना होगा कि आखिर ये है क्या मामला और इसके वजह से टेंशन कैसे क्रिएट हो सकता है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अगर इसकी हिंदी मीनिंग की बात करें तो यूनिफॉर्म का मतलब होता है समान, सिविल का मतलब होता है नागरिक और कोड का मतलब होता है संहिता, यानी समान नागरिक संहिता। अब ये Uniform civil code यानी समान नागरिक संहिता है क्या? तो Uniform civil code कहने का मतलब होता है कि इस किसी भी देश में, अगर भारत के लिए इसको लागू किया जाए तो भारत में, भारत में जितने भी लोग रहते हैं, चाहे वो किसी धर्म के हों, किसी जाति के हों, किसी संप्रदाय के हों, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सब के लिए एक बराबर कानून होना चाहिए, बराबर सेट ऑफ लॉज होना चाहिए, irrespective of their caste, their religion, their community. यानी जितने भी भारत में रह रहे हैं सब, सभी के लिए एक ही नियम कानून होना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ देखा जाता है कि कई ऐसे धर्म हैं जिसके कई क्या आ, सभी धर्मों के अलग-अलग कानून होते हैं, अलग-अलग तरीके से वो अपना आ, रूल्स को फॉलो करते हैं। जैसे शादी की बात करें तो मैरिज का अलग-अलग रूल है। डाइवोर्स की बात करें तो डाइवोर्स में भी क्या होता है, अलग-अलग रूल फॉलो किया जाता है। उसी प्रकार बच्चा गोद लेने की यानी एडॉप्शन की बात करें तो एडॉप्शन में भी अलग-अलग रूल है। ठीक है, तो मैरिज में कितना शादी कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, धर्म के अनुसार, अनुसार चलता है। डाइवोर्स भी धर्म के अनुसार चल रहा है, एडॉप्शन भी धर्म के अनुसार चल रहा है। तो यहाँ पे कही जा रही है कि ये जितने भी अलग-अलग कानून हैं सभी धर्मों में, उसको क्या करना है, यूनिफॉर्म करना है, एक समान करना है। यानी जो भी नियम बनेगा वो सभी धर्मों पे लागू होगा। और ये एक बहस का विषय बन गया है कि बहुत सारे पर्सनल लॉ को फॉलो करते हैं और जिसके लिए हो सकता है कि खतरा की घंटी हो। अब चूँकि एक बहस का विषय है कि कैसे इसको करना है, क्या नहीं करना है, तो इसके लिए क्या हुआ है <clears throat> कि ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन बैठाया गया है, यानी बाईसवां लॉ कमीशन बैठा हुआ है। और बाईसवां जो लॉ कमीशन है उसने क्या किया है कि जितने भी देश के नागरिक हैं या फिर जो प्रबुद्ध लोग हैं, उनसे मांग की है कि आप अपनी राय दीजिए कि Uniform civil code को क्या-क्या इसमें रिफॉर्मेशन होना चाहिए, कैसे इसको लागू किया जाना चाहिए।
तो इसके वजह से एक चर्चा के विषय है और बाज़ार चर्चाओं का गर्म है, इसलिए इसका जो आप देख सकते हैं कि हेडलाइन ही दिया गया है code red. रेड अपने आप में डेंजर को शो करता है, चूँकि ए विभाजनकारी हो सकता है, लोगों के बीच में रोष पैदा कर सकता है, गुस्सा पैदा कर सकता है, तो इसलिए इसको code red नाम दिया गया। यानी जो एक कोड है Uniform civil code, वो क्या है, एक डेंजरस मूव हो सकता है या फिर खतरा पैदा कर सकता है या फिर डिवीज़न पैदा कर सकता है, जिसके कारण इसको code red कहा गया। आप रेड सिंबलाइज किस चीज़ को करता है आप खुद जानते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि Uniform civil code है क्या। अब शुरुआत करते हैं इस Editorial की। On the twenty second law commission and uniform civil code, यानी जो बाईसवां लॉ कमीशन बना है और Uniform civil code के बारे में इस Editorial में बात होगी। आगे के लाइंस को पढ़ते हैं। The push for, push for मतलब जोर देना। The push for uniform civil code should not become a divisive, divisive, divisive tool. अब इसको समझना है कि जो पुश मतलब जोर देना किसके लिए, तो Uniform civil code के लिए, यानी Uniform civil code के लिए जोर देना should not become divisive tool. Divisive tool कहने का मतलब विभाजनकारी और उपकरण। टूल का मतलब क्या होता है, उपकरण। कुल मिलाकर कर अगर इसको देखें तो कहा जा रहा है कि जो Uniform civil code के लिए जोर दिया जा रहा है, ये जो जोर है ऐसा ना हो कि विभाजनकारी हो जाए, यानी इससे विभाजन की ख-, का खतरा हो। आगे देखिए, The Law Commission's decision to solicit views from the public on the idea of a uniform civil code appears to be a politically, political initiative aimed at bringing the potentially div-, divisive issue under focus in the run-up to the next year's general election. अब एक लाइन को समझते हैं कि जो लॉ कमीशन के द्वारा डिसीजन लिया गया है कि लोगों की राय जानने का, सॉलिसिट व्यूज़ का मतलब होता है राय जानना, तो राय जानने का किससे, लोगों से, किसके बारे में, Uniform civil code के बारे में। अपीयर्स ऐसा प्रतीत होता है कि एक तरह के राजनीतिक इनिशिएटिव है। इनिशिएटिव का मतलब होता है पहल कह सकते हो, आ, कोई चीज़ इनिशिएट करते हैं, शुरुआत है, यानी ये जो शुरुआत है पॉलिटिकल है, मतलब राजनीतिक, रा-, राजनीति से प्रेरित है, जिसका एम है, जिसका क्या लक्ष्य है, bringing the potentially divisive issue under focus, जो विभाजनकारी नीति है उसको सामने लाना है। और ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अगले साल जनरल इलेक्शन है, उसमें इसको फ़ायदा उठा जाए।
यानी लॉ कमीशन का जो डिसीजन है कि लोगों का व्यू जानना किस मामले में, Uniform civil code के मामले में ऐसा प्रतीत होता है कि राजनीति से प्रेरित है या ये राजनीतिक इनिशिएटिव है जिसका जो एम है, लक्ष्य है कि पोटेंशियली मतलब पावरफुल तरीके से जो डिविसिव, डिविसिव इशू है, डिविसिव कहने का मतलब जिससे बंटवारा होता है, विभाजन होता है, उसको फोकस में लाना, क्योंकि इससे क्या होगा, अ, अगले साल चुनाव को देखते हुए ऐसा किया जा रहा है। Next, the commission on the, uh, twenty second such panel, ये जो कमीशन है बाईसवां इस तरह का पैनल है, हैज़ क्लेम्ड that, उसने क्लेम किया है कि ईयर्स have इलेप्स्ड, सालों गुजर गए, इलेप्स्ड मतलब लैप्स कर गए, गुजर गए, since similar views were sought by the previous panel, यानी पिछले जो पैनल बना होगा वो क्या होगा, इक्कीसवां होगा। तो कह रहा है ट्वेंटी सेकेंड पैनल के द्वारा कहा गया कि कई साल गुजर गए जब इसी तरह का पैनल बना था, and that a fresh effort was needed to garner varied opinion, और कहा जा रहा है कि एक नया कमीशन कह सकते हो या एफर्ट की ज़रूरत थी, एक नई कोशिश की ज़रूरत थी कि इस तरह के जो अलग-अलग वेरिड ओपिनियंस हैं, वेरिड का मतलब क्या, जो अलग-अलग राय है उसको गार्नर करना मतलब इकट्ठा करना, ये ज़रूरी हो गया था। यानी ट्वेंटी सेकेंड पैनल क्यों बना, तो ट्वेंटी सेकेंड पैनल ने दावा किया है कि कई साल पहले इसी तरह का पैनल बना था और कई साल गुजर जाने के बाद कुछ नहीं हो पाया, तो ऐसे में ज़रूरी था कि अलग-अलग जो वैरिड ओपिनियंस है उसको एक मंच पे लाया जाए, इकट्ठा किया जाए, इसलिए ट्वेंटी सेकेंड बना। इससे पहले ट्वेंटी फर्स्ट बना था 2018 में। The twenty first commission had released a consultation paper in 2018 that categorically said a uniform civil code was neither necessary nor desirable at that stage. Twenty first commission का गठन किया गया था और इसने अपना कॉन्स्टिट्यूशन, अ, सॉरी, कंसल्टेशन, अ, पेपर, यानी जो जो लोगों से वो मिल करके बातचीत किया था वो सबमिट किया था या रिलीज़ किया था, जारी किया था। कब? 2018 में। और कैटेगोरिकली यानी उसको वर्गीकृत करके category wise said a uniform civil code was neither necessary, और ट्वेंटी फर्स्ट कमीशन ने कहा था कि Uniform civil code न ही ज़रूरी है और नॉर डिजायरेबल और न ही इसकी इच्छा होनी चाहिए। उस समय की बात हो रही है, यानी ट्वेंटी फर्स्ट ने क्या कहा कि इस समय न ही इसकी ज़रूरत है और न ही इसकी डिज़ायर है।
In a well reasoned document, यानी इन्होंने, यानी ट्वेंटी फर्स्ट कमीशन ने सही तरीके से रीजन देते हुए अपने डॉक्यूमेंट में ये बताया था। It had then argued that the focus of initiatives to reform the various personal laws should be the elimination of all forms of discrimination. इसने रीजन देते हुए अपने डॉक्यूमेंट में कहा था कि it had then, उस समय कहा था, उस समय आर्ग्यू किया था कि जो फोकस ऑफ इनिशिएटिव्स हैं to reform the various personal laws, इसमें अलग-अलग पर्सनल लॉज, अलग-अलग धर्मों के जो पर्सनल लॉज को रिफॉर्म करना है, सुधारना है, should be the elimination of all forms of discrimination. ये हो-, क्यों, कैसे होना चाहिए कि किसी प्रकार का अगर भेदभाव है तो उस चीज़ को एलिमिनेट करना चाहिए, हटा देना चाहिए, rather than an attempt to bring about uniformity. यानी ट्वेंटी फर्स्ट वाला जो कमीशन था उसने डॉक्यूमेंट में कहा और आर्ग्यू किया कि जो एक कोशिश की जा रही है रिफॉर्म लाने की पर्सनल लॉज में, उसके जगह पे जो जो चीज़ें हैं जो डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव पैदा करते हैं उसको हटाया जाए, ना कि पूरी की पूरी जो कानून व्यवस्था उसकी है, तरीका तौर तरीका है, उसको ही बदल दिया जाए। तो इसलिए कहा गया है कि डिस्क्रिमिनेशन को हटाइए rather than an attempt to bring about, मतलब होता है किसी चीज़ को चेंज मिलाना, यानी, यानी ब्रिंग अबाउट मतलब to cause something to happen, कुछ करना। तो पूरे यूनिफॉर्मिटी, यूनिफॉर्मिटी का मतलब समानता लाने के बजाय आपको क्या करना चाहिए कि जो जो डिस्क्रिमिनेशन, अ, यानी भेदभाव पैदा करता है वैसे चीज़ों को हटा दें। In the laws governing various religion, उनमें से जिसमें से लॉ के अंतर्गत, अ, गवर्न किया जाता है। यानी ट्वेंटी फर्स्ट जो कहा कि न इसकी ज़रूरत है और न ही डिज़ायरेबल है, और उसने अपने डॉक्यूमेंट में स्पष्ट तौर पे कहा कि यूनिफॉर्मिटी यानी समान संहिता लाने के बजाय इसमें क्या होना चाहिए कि जो जो डिस्क्रिमिनेशन पैदा करने वाले कोई भी चीज़ है जिसके वजह से भेदभाव उत्पन्न होता है, वैसे चीज़ों को यूनिफॉर्म यानी उसको हटा दिया जाए, एलिमिनेट कर दिया जाए, और बाकी जो जिसका कानून है उसको रहने दिया जाए। ट्वेंटी फर्स्ट का ये मानना था। आगे बढ़ते हैं। The document was progressive, ये डॉक्यूमेंट जो था वो प्रगतिशील था। इन नेचर, नेचर के मामले में बात करें तो मतलब उसका जो प्रकृति के मामले में बात करें तो ये जो इसका डॉक्यूमेंट प्रोग्रेसिव कहा जा सकता है। In in as much इसका मतलब होता है इन सो फार एज, अभी तक अगर बात करें तो एज it emphasised, क्योंकि ए इम्फेसाइज करता है नॉन डिस्क्रिमिनेशन ओवर यूनिफॉर्मिटी। इसमें ज़्यादा जोर किस पे दिया गया है कि डिस्क्रिमिनेशन पे नहीं, यानी सबसे ज़्यादा जोर नॉन डिस्क्रिमिनेशन पे दिया गया है, यानी भेदभाव ना हो इस पे ध्यान दिया गया है, न कि समानता या समरूपता पे दिया गया है। यानी जो ट्वेंटी फर्स्ट वाला कमीशन था वो किस पे जोर देता है कि किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं हो, इस पे जोर देता है, ना कि यूनिफॉर्मिटी पे कि सबके लिए एक तरह का कानून होना चाहिए, इस पे जोर नहीं देता है। And recognise that there could be diverse means of governing aspects of personal law such as marriage, divorce, inheritance and adoption instead of imposing a single set of rules on society. और ये भी इसमें कहा गया है कि, कि अलग-अलग रूल होने चाहिए, तरीके होना चाहिए इस तरह के पहलुओं को, एस्पेक्ट्स मतलब पहलू होता है, यानी इस तरह के पहलुओं को गवर्न करने के लिए अपना पर्सनल लॉ होना चाहिए। जैसे मान लो कि शादी के मामले में सबका धर्म है उसका अलग तरीका है, डाइवोर्स के मामले में उसका अलग होना चाहिए, इनहेरिटेंस यानी जो परंपरागत चली आ रही है पीढ़ी दर पीढ़ी, उस मामले में इसका अलग रूल होना चाहिए, एडॉप्शन के मामले में अलग रूल होना चाहिए। Instead of imposing a single set of rules on society, यानी जो ट्वेंटी फर्स्ट वाला जो था कमीशन, उसने कहा था कि जो अलग-अलग पर्सनल लॉ के तहत खासकर मैरिज, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस, एडॉप्शन के मामले में अपना जो पर्सनल लॉ है वही उसके ऊपर लागू होना चाहिए, न कि उसके ऊपर लाद दिया जाए, इम्पोज कर दिया जाए, लागू कर दिया जाए single set of rules on society. यानी सोसाइटी के हर एक रिलीजन, हर एक व्यक्ति के लिए सिंगल सेट ऑफ रूल्स के बजाय उसका जो स्वतंत्रता है, धार्मिक स्वतंत्रता, उसको बरकरार रखा जाए। ये था ट्वेंटी फर्स्ट का कहना। This would entail the removal of discriminatory provision. Entail का मतलब इस काउज, यानी इससे होगा क्या कि इससे डिस्क्रिमिनरी जो प्रोविज़न है, यानी जो भेदभाव वाला जो प्रावधान है, उसका रिमूवल होगा, वो हट जाएगा। ये मानना था ट्वेंटी फर्स्ट का। Specially those that affect women, और ख़ास करके वे जो औरतों को प्रभावित करते हैं। And adoption of some overarching norms rooted in equality, और एडॉप्शन मतलब उसको एडॉप्ट करना, पालन करना, कुछ ऐसे ओवर आर्किंग नॉर्म्स हैं, मतलब जो इक्वलिटी के मामले में ओवर आर्क मतलब वो आपके क्षेत्र से जो बाहर होते हैं, वैसे कानून जो कि इक्वलिटी में रूटेड है, शामिल है।
Nothing significant has happened since to warrant a fresh look, यानी कोई भी महत्वपूर्ण काम नहीं हुआ है जब से, मतलब ये नया जो फ्रेश लुक आया इसका। Except perhaps a political need for the current dispensation to bring the issue to the electoral arena. यानी इतना कमीशन बैठा, जितनी बातें कही गई, इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ और एक नया लुक देने का इसको प्रयास किया जा रहा है। और ये शायद एक्सेप्ट परहैप्स वर्ड का इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब शायद ये पॉलिटिकल यानी राजनीतिक ज़रूरत है जो कि, अ, जो current dispensation to bring issue to the electoral arena, यानी ये जो मुद्दा है, जो एक बर्निंग इशू है, इसको इलेक्टोरल के क्षेत्र में यानी चुनाव के क्षेत्र में लाने का एक बहुत बड़ा मुद्दा है। और ये जो करेंट मामला है वो और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। A uniform civil code for the entire country is indeed a lofty goal. कहा गया कि एक समान, अ, नागरिक संहिता जो है वो पूरे देश के लिए, इंटायर मतलब पूरा, पूरे देश के लिए वास्तव में एक बहुत बड़ा लक्ष्य है। इंडीड अ लॉफ्टी मतलब विशाल, बड़ा, आकर्षक गोल है। But the question whether introducing, uh, one for all aspects of personal law would impinge on the freedom of religion has been the part of debate. लेकिन सवाल ये कि इस तरह के जो नियम हैं, कानून है, उसको अगर इंट्रोड्यूस किया जाता है वन फॉर ऑल एस्पेक्ट्स, सारे पहलुओं के ऊपर, किसके, पर्सनल लॉ के, तो इसके वजह से क्या होगा, it would इम्प्रिंज, इम्प्रिंज का मतलब होता है किसी चीज़ का गलत परिणाम होना। तो ये जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, धार्मिक स्वतंत्रता है, उसका हनन होगा, उसके ऊपर गलत प्रभाव पड़ेगा। Has been part of debate, और यही जो है डिबेट का एक भाग है कि ऐसा नहीं लगता है कि अगर सेम पर्सनल लॉ होगा तो धार्मिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है उसका हनन होगा या उसका निगेटिव प्रभाव पड़ेगा। यही सवाल या डिबेट का मुद्दा बना हुआ है। बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर ने भी कहा था कि ये डिजायरेबल है, यानी Uniform civil code होना चाहिए, ये बी आर अंबेडकर ने कहा था। बट उन्होंने कहा कि ये वॉलेंट्री होना चाहिए। वॉलेंट्री कहने का मतलब इच्छुक तरीके से, यानी इच्छा है आपकी तब, ऐसे नहीं कि ज़बरदस्ती किसी को कहें कि आप Uniform civil code के अंदर इसके दायरे में आ गया। It is possible that a uniform code may be adopted without offending any religion. कह रहा कि ये पॉसिबल हो सकता है कि यूनिफॉर्म कोड को अडॉप्ट किया जा सकता है किसी रिलीजन को ऑफेंड किए बगैर। ऑफेंड का मतलब क्या होता है?
ऑफेंड का मतलब हुआ कि इसको किसी प्रकार का चोट पहुंचाए बगैर, हर्ट किए बगैर, यानी किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट को हर्ट किए बगैर ये अडॉप्ट किया जा सकता है। But the concept evokes fear among sections of the minorities, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है वो इवोक फियर यानी फियर पैदा करता है किसके बीच में, sections of the minorities, minorities जो सेक्शन है उनके बीच में, अल्पसंख्यकों के बीच में, that their religion beliefs, जो उनके जो धार्मिक बिलीफ है, विश्वास है, seen as the source of their personal laws, क्योंकि उनका जो धार्मिक बिलीव है उनके पर्सनल लॉज को एक सोर्स के रूप में देखा जा रहा है। वे मे बी अंडरमाइंड, उनका वैल्यू जो है वो अंडरमाइन कर दिया जाएगा, यानी कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इन फ्राउट टाइम्स, इस तरह के डर के माहौल में, फ्राउट मतलब डर, खतरा, इस तरह के डर के माहौल में, सच एज द प्रेजेंट जो अभी है, a common code will inevitably be seen as an imposition by the majority. ये जो डर का माहौल है अल्पसंख्यकों के बीच में, इस समय अगर इसको लागू किया जाता है तो इनएविटेबली का मतलब होता है इसको टाला ना जा सके। तो एक ऐसे कोड के रूप में इसको देखा जा सकता है जो कि एक इम्पोजिशन बाय द मेजोरिटी, यानी जो जिसकी सरकार है, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली बात हो गई, यानी मेजोरिटी के द्वारा ये लागू किया कहा जा सकता है, यानी जिसकी बहुमत है उसके द्वारा लागू किया जा सकता है, किया हुआ कहा जा सकता है। Basic reforms can be given priority. अब कहा जा रहा है कि जो भी इसमें बेसिक है, धरातल पे जो भी इसमें चेंजेज होने चाहिए उसको प्रायोरिटी देनी चाहिए, तवज्जो देनी चाहिए। Such as having eighteen as the marriageable age, अठारह साल की जो शादी करने की उम्र है, एक कॉमन कॉन्सेप्ट है, दोनों में लागू हो सकता है चाहे वो किसी भी रिलीजन में हो। For all across communities and genders including a no fault divorce procedure, और डाइवोर्स प्रोसीजर में भी, भी किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होना चाहिए। Allowing dissolution of dissolution of marriage on the ground of irretrievable breakdown. Irretrievable का मतलब होता है जिसको फिर से पुनः आप नहीं कर सकते हैं, तो डिसॉल्व कर देना, उसको ख़त्म कर देना, वैसे शादी जो इसको आप रिट्रीव नहीं कर सकते हैं। रिट्रीव का मतलब होता है पुनः उसको, उसका गठजोड़ नहीं हो सकता है, तो ऐसे में उसका क्या किया जा सकता है, उसको डिसॉल्व, उसका डिसोल्यूशन हो सकता है। कहाँ गए, हाँ, and having common norms for post divorce, शादी के बाद की जो प्रक्रिया होती है उसके बारे में भी एक कॉमन नियम हो सकता है। जैसे जो एसेट्स होता है, जो वस्तुएं होती हैं, जो संपत्ति होता है, उसका बंटवारा किस तरह से हो, Previous commission threw up for a debate, ये सारे मैटर्स को प्रीवियस कमीशन ने भी डिबेट के लिए रखा था। With in each communities law, हर एक समुदाय के लॉ में it will be desirable to first incorporate universal principles of equality. तो चाहे वो कोई भी समुदाय हो, कोई भी कम्युनिटी हो, इसके लिए ज़रूरी होगा, डिज़ायरेबल होगा कि पहले इनकॉर्पोरेट करो कि जो भी यूनिवर्सल प्रिंसिपल है जो दोनों में ही शामिल है, जिसको आप यूनिफॉर्म उसको इक्वलिटी के तहत ला सकते हो। जैसे शादी दोनों में होती है, डाइवोर्स दोनों में होता है, एडॉप्शन दोनों में हो सकता है, तो वो कुछ इशू हैं जो कॉमन है वो दोनों में होता है और उसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो सकती है। तो जो यूनिवर्सल प्रिंसिपल है, जो वैसे नियम कानून है, प्रिंसिपल है, सिद्धांत है, जो कि दोनों में है और जग जाहिर है पूरे वर्ल्ड के लिए होता है, तो ऐसे चीज़ों को आप इक्वलिटी के तहत ला सकते हो, जिसकी वजह से नॉन डिस्क्रिमिनेशन हो, यानी भेदभाव ना हो। And eliminate practices based on taboos. Taboos का मतलब होता है जो पुरानी जो निषेध है, कि ऐसा नहीं कर सकते, ऐसा कर सकते हैं। और स्टेरियोटाइप यानी जो रूढ़िवादी विचारधारा है और टबूज़ है, यानी ऐसा कर सकते हैं ऐसा नहीं। जैसे आप किसी भी धर्म को फॉलो करते हैं तो उसमें बहुत सारे चीज़ें हैं जो कि ऐसा कर सकते हैं, ऐसा मेरे रिलीजन में है, आपके रिलीजन में ऐसा नहीं है। तो ये जो होता है, जो निषेधाज्ञा, निषेध जो है, ये चीज़ें नहीं हो सकती है, हो सकती है, तो इसको हम लोग को एड्रेस करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के ऐसा देखें कि ट्वेंटी फर्स्ट जो था वो पक्ष में था कि ये नेसेसरी नहीं है, ये डिज़ायरेबल भी नहीं है, लेकिन उसका मानना था कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके वजह से डिस्क्रिमिनेशन पैदा होता है, तो उसको एड्रेस किया जा सकता है, उसको कॉमन संहिता के तहत लाया जा सकता है, लेकिन इसमें पूरी तरह से बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है। वहीं ट्वेंटी सेकेंड के द्वारा अभी फ़िलहाल राय मांगी गई है और देखते हैं क्या होता है। इस Editorial का राइटर का मानना है कि ये सारी चीज़ें इसलिए की जा रही है क्योंकि चुनाव नज़दीक है और विभाजनकारी जो नीति रही है बीजेपी की, यानी जो मौजूदा सरकार की, कि हिंदू और मुस्लिम के बीच में डिवीज़न पैदा करके पोलराइज करता है और पोलराइज करके वोट लेने की राजनीति की जा रही है, ऐसा मानना है। तो इस तरह से दोनों तरफ से बहस छिड़ा हुआ है, देखते हैं क्या होता है। That's all for today, see you in the next video.